नमस्कारम परिये जैनों आप देखने हैं बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत करेंगे बहुत करना है तो उसके मार्क्स का इस पेपर होगा इट मींस कि A to Z information बहुत बहुत करेंगे इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा इस चनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वेल आइकम प्रेस कर लीजिएगा जिससे आपका कोई भी अपडेट मिसना होने पाए बीच्यू पाइट साला पे हम लोग कोर्स भी रन करा रहे हैं आपको अगर बीए एललबी की प्रेप्रेशन करनी होगी तो आप इस नंबर पे कॉल या वर्टसप करके जो है वो कोर्स ज्वाइन कर सकते हो ठीक है हमारे यहां मात्म 1499 रूपए में बीए एललबी का कम्प् लाओंगा एलावाद का लग लाओंगा जितने भी सेंटर इन्वर्सटी जहां जहां बीए ललबी रन करता है उन सभी का मैं स्पेशल वीडियो बनाओंगा आज इस वीडियो हम लोग कहां देखने वाले हैं और वो देखने वाले हैं कि रिक्वाइड सेक्षन फॉर योर म बात करते हैं तो उसका कोष्ट जुरेशन तीन साल का है जो की यूजी करने के बाद होता है और यह जो होता है जस्ट बारहमी के बाद होता है इसके लिए आपके पास बारहमी में कोई स्पेस्पिक सब्देस की जुरत नहीं पड़ती है आप हिमेनेटी से आओ, कॉमर्स से पार्चुनेटी है और बहुत सारे बच्चे जो है वो इसनमें ट्राइ कर रहे है एज अ क्लैट या किसी पर्टिकुलर इन्वर्सिटी के उस कोर्स के लिए ठीक है तो आईए हम लोग सोरी, एक्चुली हुआ क्या है कि आज किचन में खतरनाक वाला तड़का लग गया है और तब से continuous छिंक आ रही है मुझे, ठीक है तो माफ कीजेगा थोड़ा interrupt हो जाएगा बार बार वीडियो, हम लोग यहाँ पे बात करेंगे required section में section 1, section 2 and section 3, यानि यहाँ पे तीनों section जो है वो CU, T, U, Z के आने वाले है, section 1 means language भी पूछा जाने वाला है, ठीक है, साथी साथ हम लोग देखेंगे यहाँ पे domain भी पूछा जाने वाला है, domain में किसका, legal का, और general test, जो की common paper के लिए लगबग हर university में eligible है, general test भी जिसको में लोग SWAT में GT बोलते हैं, वो भी इसमें क्या है, fulfill है, दिया गया है, आपको attempt करना है यानि section 1 भी, section 2 भी और section 3 भी, यह तीनो section जो है, आपके, अगर B.A.L.L.B. में आप admission लेना चाहते हो, तो आपको तीनो section के in subjects को लेना पड़ेगा, ध्यान देना कि legal compulsory है, ऐसा नहीं है कि legal को replace करके, आप quality, history, geography, B.A.L.B. में आपको अगर admission लेना है, B.A.L.B. में, तो legal ही लेना पड़ेगा, ठीक है, language में option है आपके पास, या तो Hindi लेलो, या तो English लेलो, ठीक है, जो Hindi की विद्यारती है, क्योंकि जो paper का media में हो Hindi English दोनों है, हाँ, एक बात यहाँ, बच्चे होती है, law की, वो भी लगभग English में ही मिलती है, तो ऐसे में कोसिस कीजेगा, कि admission भले, आप Hindi मीडियम से ले लेना, लेकिन धीरे-दीरे English की कोसिस करना, हमारे हाँ, जो लोग course द्वाइन करेंगे, उनको हम लोग बोथ language में course देते हैं, साथ में notes भी देते हैं, handwritten notes देते है समझ रहे हो, legal का पूरा एक combo pack ला रहे हैं, जिसमें पूरा domain cover करने वाले हैं हम लोग, अब यहांद हम लोग देखते हैं कि आपका required number of question और merit क्या है, यहां पे देखो S1, S2, S3, सबके अलग-अलग number of question है, जैसे language की बात करें, तो total यहां पे जो है, वो 50 question आपके पूछे जाएंगे, कितने question पूछे जाएंगे, 50 question पूछे जाएंगे, लेकिन answer कितने का करना है, 40 का ही करना है, आपके जो S2 है, यह S2 है, ध्यान देना, ठीक है, यह S2 है, section 2, जिसको domain बोलते हैं, इसमें 50 कभी आएगा, set और 40 कभी set आएगा, जैसे जो science के बच्चे हैं, उनके ल सेट आता है, तो 45 का आपको answer देना पड़ेगा, GT की बात करें, यानि S3 की बात करें, general test, तो वहाँ पे आपके 6 question पूछे जाएंगे, जिसमें आपको answer कितने करना है, 50 question का ही answer करना है, is question करी 5 marks, यानि 5 marks, एक question की जो value है, 5 number रखी गई है, और इस तरीके के आपके 200, 225 and 250, ये आपके अलग-अलग section के marks वे total, लेकिन यहाँ पे जो language है, क्योंकि BHU आपके CUT result के बाद merit count करेगा, means आपको बुलेगा कि आप अपना number count करो, और देखो कि इतने में से कितना आ रहा है, और आपकी merit बनेगी category wide, यहाँ पे ये लोग language को 50% ही consider करते हैं, ठीक है, ध्यान अब 50% consider क्या होता है, मैं आपको अच्छे समझा देता हूं, means कि एक लड़का इसमें से पाता है 180, कितना पाता है, 180, अब इस 180 का वोलो 90 marks ही count करेंगे, ऐसा इनका एक rule है, लेकिन यह rule मेवे की change भी हो सकता है, means ऐसा नहीं है कि change नहीं होगा, लेकिन फिर भी हमारे मेरा एक idea है आपके लिए, वो यह है कि आप लोग section 2 और section 3 पे बढ़िहा मजबूती से काम करना, देखो legal का मेरा ground reporting में एक review रहा है, मैंने जो वहाँ पे reporting करी थी, बच्चों का कहना था कि legal बहुत easy आता है, language में कोई दम नहीं है, जो है वो GT में ही आपके पास सीने छोटने वाले, तो ऐसे में section 2 और section 3 को अच्छे से पढ़िए, अगर language ये लोग 50% कर भी देते हैं, जिससे कि आप यहाँ पे बनिहा score कर सको, बाकि अगर ये पूरा 100% लेते हैं, तो कोई बात ही नहीं है, तो आप लोग confuse मत हो ना, ये मत सोच रहा है कि हमने 50% बोला तो 50% ही consider करेंगे, मै उस पर वीडियो बना देऊंगा, बेच्व पार्ट सला देखते रहें, mission 23 चल रहा है ये, मैं आप बता दूँ कि बेच्व पार्ट सला पर 100 वीडियोज फॉर योर 100 के, यानि बेच्व पार्ट सला की family को 100 के लिए जाना है, जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं, subscribe जरूर कीज़ेगा, क्योंकि इससे बेस चल आपको नहीं मिलेगा, official updates यहाँ पर, जब कटाफ स्टार्ट होगा, counseling स्टार्ट होगा, तो पुरी भर्मान हो जाएगी, वीडियोज कि आपको कहीं नहीं मिलेगा, ऐसे वीडियो, साथ ही साथ आपके एक comments को मैं pick out करता हूँ, आपको problem है, आप comment करो, उस पर आपको दूसरे दिन वीडियो मिल जाएगा, so please, चलो को subscribe करें, वीडियो को like करें, और will icon जरूब प्रेस करें, मुसकर आते रहें, बहुत साइस सोब काम नहीं, हरार महादेब, हाँ, course join करने के लिए description में की number है, उस पर call करके आप course join कर सकते हो, ठीक ह करें, हो कि मेरे